जय श्री कृष्णा। vastu ke anusar एक आदर्श मकान का मेन गेट सिर्फ पूरब या उत्तर दिशा में ही होना चाहिए। वहीं आपके घर का ढलान पूरब, उत्तर या पूरब उत्तर यानी ईशान कोण की ओर होना शुभ माना गया है। इस तरह vastu ke anusar ghar के कमरे, हॉल, किचन, बाथरूम और बेडरूम एक खास दिशा में होने चाहिए, जिससे घर में vastu दोष नहीं होता और लोग सुखी रहते हैं। अब बात करते हैं vastu ke anusar शयन कक्ष कैसा होना चाहिए, किधर होना चाहिए और कैसे सोते वक्त सिर या पैर रखने चाहिए। बंधुओं, बेडरूम यानी शयन कक्ष की व्यवस्था इस तरह से होनी चाहिए कि सोते समय पैर उत्तर दिशा और सिर दक्षिण दिशा की ओर होना अच्छा रहता है। ज्योतिष के अनुसार सोते समय व्यक्ति के पैर दरवाजे की तरफ नहीं होने चाहिए। अब बात करते हैं पूजा घर के बारे में। मित्रों, घर में पूजा स्थल उत्तर पूरब दिशा में होना चाहिए। पूजा स्थल के बारे में एक बात का ख्याल रखना जरूरी है कि पूजा घर या पूजा स्थल के ऊपर गुंबज घर में नहीं होना चाहिए। पूजा घर में भगवान की प्रतिमा स्थापित नहीं करनी चाहिए, क्योंकि घर में प्राण प्रतिष्ठा मूर्ति की नहीं की जाती है और इस तरह से नहीं रखी जाती जैसे मंदिरों में होती है। मंदिर की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा होती है और घर की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा नहीं की जाती है, इसलिए घर में प्रतिमा स्थापित नहीं करनी चाहिए। फटे हुए चित्र, खंडित मूर्ति पूजा घर में बिल्कुल भी नहीं रखिएगा। घर में कभी भी सीढ़ियों के नीचे पूजा घर नहीं बनाना चाहिए। मकान बनाते समय इस बात का खास खास ध्यान रखिएगा कि टॉयलेट के बगल में पूजा घर नहीं होना चाहिए। आशा है आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक और कमेंट्स कीजिएगा और हमारी चैनल dosathitv को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मिलते हैं अगले वीडियो के ऊपर। धन्यवाद।